दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मात्र 2000 रुपये की नौकरी करने वाले ने अट्ठाईस हजार करोड़ का बिजनेस एम्पायर बना दिया। दोस्त, हर व्यक्ति अपने लाइफ में कोई ऐसा कार्य करना जरूर चाहता है जिससे उसे एक अलग पहचान मिले और लोग उसका नाम एक सक्सेसफुल व्यक्ति के तौर पर ले। और इसी इच्छा की वजह से कोई ऐसा कार्य कर जाता है कि वह देश के युवाओं के लिए एक उदाहरण बन जाता है। उसके बिजनेस आइडिया, काम करने का जज्बा, ये सब लोगों को उसकी ओर आकर्षित करने लगता है। और दोस्त, ऐसे ही कार्य करने वालों में से आज हम एक ऐसी कंपनी के फाउंडर के बारे में जानने वाले हैं जिनके बारे में जानकर आप भी उनकी तरह कुछ करने के, कुछ बनने के प्रयास में जुट जाएंगे। दोस्त, ये वह बिजनेसमैन है जिसने भारत के करोड़ों युवाओं की जिंदगी में क्रांति ला दिया। वे ऐसे दो मुश्किल कामों को आसान कर दिए जिससे लगभग हर व्यक्ति अपने जीवन में परेशान होता है। हम बात कर रहे हैं इंफो एज और नौकरी डॉट कॉम कंपनी के ओनर संजीव बिखचंदानी की, जिन्होंने इंसान के जीवन के सबसे मुश्किल दो काम को बिल्कुल आसान बना दिया। पहला, एक बेहतर और शानदार भविष्य के लिए एक शानदार नौकरी ढूंढना और दूसरा, शादी के लिए एक सही जीवन साथी का तलाश करना। दोस्त, इंफो एज कंपनी ने इन दोनों काम को बहुत ही आसान कर दिया है। आइए आज हम जानते हैं संजीव बिखचंदानी की सफलता के बारे में। वे बताते हैं कि उन्हें पढ़ाई के पीरियड में ही यह एहसास हुआ कि वह लाइफ में सिर्फ नौकरी करना नहीं चाहते हैं, बल्कि वे कुछ अलग करना चाहते हैं। वह कुछ बड़े अचीवमेंट और बड़ा पहचान बनाने पर काम करना चाहते हैं और इसे साकार करने के लिए वह कॉलेज की पढ़ाई पूरा करके अधिक समय तक नौकरी में नहीं रहे और कुछ बड़ा करने, कुछ बड़ा बनने के उद्देश्य से नौकरी छोड़कर अपने लक्ष्य को, अपने सपनों को हासिल करने में लग गए। दोस्त, इन्होंने अपनी कंपनी की शुरुआत अपने घर में ही एक कमरे से की। 1990 में सबसे पहले उन्होंने अपने दोस्त के साथ मिलकर दो कंपनी इंडमार्क और इंडो एज की स्थापना की। संजीव बिखचंदानी और उनके दोस्त ने केवल 3 साल तक साथ में काम किया। उसके बाद 1993 में वह दोनों अलग हो गए और जब उनकी पार्टनरशिप अलग हुई तो संजीव बिखचंदानी जी के हिस्से में इंफो एज कंपनी आई। हालांकि इस कंपनी से शुरुआती दिनों में उन्हें अधिक प्रॉफिट नहीं हो पाता था, उनकी कमाई उतनी नहीं हो पाती थी जिससे वो बचत करने के लिए पैसे अलग निकाल सकें। इसलिए संजीव कुछ इनकम बढ़ाने के लिए कोचिंग क्लास में पढ़ाना शुरू कर दिए और उस कोचिंग से संजीव को 2000 रुपये तक की कमाई होने लगी। 1996 में संजीव बिखचंदानी दिल्ली में एक IT के एग्जीबिशन में गए हुए थे। वहां पर उनकी नजर एक स्टॉल पर गई। उस स्टॉल वाले से वे कुछ पूछताछ किए तो उन्हें पता चला कि वहां पर बीएसएनएल के ईमेल अकाउंट बेचे जाते हैं। और तब बिखचंदानी ने उस स्टॉल वाले से ईमेल के बारे में पूछा तो उसने ना सिर्फ ईमेल के बारे में बताया बल्कि ये भी बताया कि इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। ये सब जानने के बाद उन्होंने उस ईमेल विक्रेता से अपने लिए एक वेबसाइट बनाने की बात कही तो उस रिटेलर ने उनसे कहा कि उनके सभी सर्वर यूएसए में स्थित है और इस वजह से वे उनके लिए वेबसाइट को नहीं बना सकते।
संजीव बिखचंदानी के बड़े भाई अमेरिका के एक बिजनेस स्कूल में पढ़ाया करते थे। वह उस स्कूल में प्रोफेसर थे। संजीव बिखचंदानी ने उसी समय अपने बड़े भाई को फोन कर कहा, मैं एक वेबसाइट को स्टार्ट करना चाहता हूं, लेकिन उन्हें यह वेबसाइट बनाने के लिए सर्वर की जरूरत है, लेकिन मेरे पास में बिल्कुल भी पैसा नहीं है। संजीव बिखचंदानी ने अपने बड़े भाई से उधार देने को कहा कि मैं बाद में यह पैसा लौटा दूंगा। उनके बड़े भाई बात मान गए और फिर संजीव बिखचंदानी ने शुरुआत कर दी नौकरी डॉट कॉम की। अब वेबसाइट बनकर तैयार हो गई तो फिर इसको लॉन्च करने का कार्य बहुत ही मुश्किल काम था। उस समय मंदी का दौर चल रहा था। उस समय बहुत से लोग अपनी नौकरी से हाथ धो बैठे थे। उस समय वे और उनकी टीम ने सोचा कि वेबसाइट को लॉन्च करने का सही समय यही है और उन्होंने इसी मंदी के दौर में अपनी वेबसाइट नौकरी डॉट कॉम को केवल कुछ डेटा के साथ ही लॉन्च कर दिया। और दोस्त, इस तरह से शुरुआत हुई नौकरी डॉट कॉम की। जब संजीव बिखचंदानी ने नौकरी डॉट कॉम को लॉन्च किया तो शुरुआत के पहले साल में ढाई लाख रुपए का ही प्रॉफिट हुआ उन्हें, जबकि उसमें 80% नौकरियां फ्री में मिल रही थी। उसके दूसरे साल में उनकी वेबसाइट ने 18 लाख का बिजनेस किया। इसके बाद से तो लगातार उनकी मार्केट वैल्यू बढ़ती चली गई और इसके बाद उनको फंडिंग देने के लिए लोगों ने फोन लगाना प्रारंभ कर दिया। दोस्त, आज के समय की बात की जाए तो उनकी कंपनी इंफो एज की मार्केट वैल्यू पचासी हजार करोड़ से भी अधिक है। दोस्त, संजीव बिखचंदानी जी का बिजनेस आइडिया काफी मोटिवेशनल है। आज वे अपने एक नए इनोवेटिव आइडिया के जरिए करोड़ों के संपत्ति के मालिक बन गए हैं। हमारे देश की उनके जैसे इनोवेटिव लोगों की जरूरत है। दोस्त, उन इनोवेटिव लोगों में आप भी हो सकते हैं। दोस्त, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा एंड मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you दोस्त, धन्यवाद।